Hi guys, welcome to our channel Pentamedia Technologies और मैं आपका होस्ट और दोस्त दानिश। और आज हम लोग आ गए हैं आप लोग के साथ एक नया टॉपिक लेके, और हम जिस टॉपिक पे डिस्कस करने वाले हैं वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, तो हमारे साथ बने रहिएगा इस पूरी video के लिए। एंड मीनवाइल जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है वो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। पुरानी बहुत सारी वीडियोस हमने ऑलरेडी डिजिटल मार्केटिंग के ऊपर बनाई हुई है, तो प्लीज़ उनको भी जाके आप व्यू कीजिए, देखिए क्या उनमें से कुछ इंटरेस्टिंग आपको आपके बिजनेस को प्रमोट करने के लिए, आपके बिजनेस को सपोर्ट करने के लिए काम का हो सकता है क्या। और हाँ, अगर हो सकता है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि हमारी वीडियोस आपको कैसी लग रही हैं। उसके अलावा आप हमको ज़रूर बताइएगा कि अगर आपके कोई सजेशन है हमारे लिए, वीडियोज़ बनाते टाइम हमको कुछ किन्हीं चीज़ों का ध्यान रखना है, किसी टॉपिक का इंडिविजुअल हम लोग को ध्यान रखना है, तो हम लोग उसका भी बिल्कुल सम्मान करेंगे, आपके कॉमेंट्स का हम लोग बिल्कुल ध्यान रखेंगे, बिल्कुल वैल्यू करेंगे। एंड मीनवाइल जिस टॉपिक पर आज हम लोग बात करने वाले हैं वो टॉपिक है Google analytics. और चलिए हम हमारी इस video को स्टार्ट करते हैं और आगे चल के Google Analytics बात करते हैं। तो Google Analytics एक ऐसा गूगल का फ्री टूल है जो आपकी website का इन और आउट पूरा बताता है। और इन और इन और आउट का मतलब हो गया कि आपके website पे कैसा ट्रैफिक आ रहा है, कैसे यूजर्स आ रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, क्या बटन क्लिक कर रहे हैं, कौन सा पेजेस विजिट कर रहे हैं, वो सारी चीज़ें आपको free of cost Google Analytics अपने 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 टूल के ऊपर बताता है और ये इसका कोई वो चार्ज नहीं लेता है। और अगर इसको आसान भाषा में, ट्रेंडी भाषा में अगर आपसे मैं कहना चाहूँ तो हमको ये तो पता है कि कुकर में से चने किसने निकाले, बट हम ये नहीं जानते कि कुकर में चने काबुली थे या काले चने थे। तो वो जानने के लिए हमको बहुत ज़रूरी होता है कि हम लोग Google Analytics को यूज़ करें। तो Google Analytics इस्तेमाल करने से पहले हमको उसको अपनी website पे इंस्टॉल करना आना चाहिए। इंस्टॉल करने से मेरा मतलब कि आपको Google Analytics as a free tool आपको उसको एक्सेस देना पड़ेगा अपनी website का, जहां पे आप उसको ये कंफर्मेशन दे रहे हो कि हाँ Google Analytics आप मेरी website पे जितना भी ट्रैफिक आ रहा है, जितने भी यूजर्स आ रहे हैं, कौन से पेजेस विजिट कर रहे हैं, किस तरीके से मेरी website को एक्सेस कर रहे हैं, वो सारा डेटा आप ट्रैक कर सकते हैं, ताकि आप और वही डेटा आप मुझे मेरे एनालिटिक्स टूल के ऊपर दिखा सकते हैं। इसकी मैं आपको परमिशन देता हूँ, इसका मैं आपको ऑथराइजेशन देता हूँ। और इस ऑथराइजेशन परमिशन के लिए हम लोगों को क्या करना पड़ता है, हम लोगों को Google Analytics के ऊपर जाना पड़ता है और Google Analytics के ऊपर हमको एक फ्री कोड मिलता है, एक इंस्टॉलेशन कोड मिलता है। उस कोड को हमको कॉपी करना है और हमारी website के हेडर पार्ट के अंदर जाकर के प्लेस कर देना है। देखिए इंस्टॉलेशन बहुत ट्रिकी नहीं है, इजी इंस्टॉलेशन है, बट हाँ मैं इसके लिए एक डिटेल्ड video आगे भी आप लोग के लिए बनाऊंगा बाद में, ताकि आप लोग के लिए इजी हो जाए कि कैसे इंस्टॉल किया जाता है। मीनवाइल मैं डिस्क्रिप्शन में या तो कोई एक लिंक आपको दे दूंगा जहां पे <clears throat> इंस्टॉलेशन का कोई video समझाया हुआ है, या फिर जिन लोगों को आता है उनको मालूम है कि कोड कैसे काम करता है। वंस आपने वो कोड अपने हेडर पार्ट में प्लेस कर दिया है, आपने अपना Google analytics टूल जो है उसको वेरीफाई करवा लिया है, उसको इंस्टॉल कर दिया है ढंग से और वो वेरीफाई हो चुका है।
ऑथराइजेशन आपकी तरफ से Google analytics को मिल चुका है, उसके बाद होगा क्या, तो website पे आने वाले सारे डेटा को आपके लिए ट्रैक करता है और आपको सारी बारीक डिटेल्स आपके Google analytics प्लेटफॉर्म के ऊपर बताता है, जैसे कि यूज़र कौन है, उसकी एज क्या है, उसकी लोकेशन क्या है, वो कहाँ से आया, कौन सी आ, कौन से पेजेस को विजिट करा, उसका इंटरेस्ट क्या है, किस तरह के पेजेस को पसंद कर रहा है, वो सारा इन्फॉर्मेशन आपको Google analytics free of cost अपने चैनल के ऊपर, अपना प्लेटफॉर्म के ऊपर फ्री ऑफ कॉस्ट बताता है। तो Google Analytics इंस्टॉल हो गया, Google Analytics टूल आपने इंस्टॉल कर लिया है और अब अपना website को वेरिफिकेशन भी आपने करवा लिया है, उसको ऑथराइज भी आपने कर दिया है। उसके बाद क्या होगा, किस किस तरीके से Google Analytics मुझे इसमें असिस्ट करेगा, तो उसके लिए एक शॉर्ट video हम लोगों ने बनाया है। शॉर्ट video को प्लीज़ आप देखिए और आपको समझ में आ जाएगा कि Google Analytics किस तरीके से आपकी मदद कर रहे हैं। देखिए, ये ना सिर्फ आपके लिए ये बता रहा है कि यूज़र कहाँ से आ रहा है, बट आपको ये भी बता रहा है कि उसका इंटरेस्ट क्या है, यानी कि जिस टाइप का कॉन्टेंट आप अपनी website पर डाल रहे हैं, अपलोड करते जा रहे हैं, क्या वो आपके यूज़र को अच्छा भी लग रहा है कि नहीं, क्या मेजॉरिटी यूज़र उसको पसंद कर भी रहे हैं कि नहीं, तो वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस शॉर्ट video के अंदर समझ में आएगी। ये इतने सारे टैब्स Google Analytics के ऊपर ऑलरेडी होते हैं और Google Analytics पे जो टैब होते हैं इसके थ्रू आपको आ, ये पता पड़ता है कि इंडिविजुअल हर टैब के कुछ एक मीनिंग है जो एक एक जगह पे किसी एक स्पॉट पे उसका यूज आता है और वो हर एक टैग आपको यही बताने में हेल्प करता है, यही यही इंप्लीमेंट करने में हेल्प आउट करता है कि आपको अपनी website को ओवर द टाइम कैसे अच्छा करना है, किस तरीके का कंटेंट डालते जाना है, किस तरीके के टॉपिक्स आपके यूजर्स पसंद कर रहे हैं और किस तरीके से एक्सेसिबिलिटी आपके यूजर को पसंद में आ रही है, यानी कि कौन सा बटन किस जगह प्लेस होना चाहिए, किस टॉपिक को किस जगह होना चाहिए, क्या कोई टॉपिक अच्छा है जिसके बारे में दो से तीन बार लिखने की जरूरत है, क्या कोई टॉपिक ऐसा है जिसको नहीं एक बार में ज़्यादा एलैबोरेट बिना एलैबोरेट करे आपको समझाने की, ख़त्म करने की ज़रूरत है। तो वो सारी चीज़ों के लिए हमको Google Analytics का हेल्प लगता है। सो, uh, बहुत डिटेल्ड video Google Analytics की नहीं थी, बट हाँ एक बहुत ही बेसिक जिन लोगों के लिए Google Analytics एकदम नया टूल है वो समझाने के लिए हम लोगों ने ये video को बनाने का प्लान किया था। डिटेल video हम जरूर बिल्कुल आगे लेकर के आएंगे आप लोगों के लिए, जहां पे हम लोग पूरा बेसिक से स्टेप वन इंस्टॉलेशन से हम लोग बताएंगे कि कौन कौन से टूल्स है और किस किस तरीके से वो आपको असिस्ट कर रहे हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप प्लीज़ हमारी website विजिट कर सकते हैं, that is Pentamedia tech dot com, जहाँ पे हमारी सारी ट्रेनिंग्स और वीडियोज़ के बारे में आ, सारा इन्फॉर्मेशन वहाँ पे प्लेस्ड आउट है। और आई होप आपको ये video, छोटी video अच्छी लगी होगी और जिन लोगों को पसंद आई हो प्लीज़ इस video को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को, शेयर करिए इस video को, बिकॉज शेयरिंग इज केयरिंग. और जितने ज़्यादा शेयर करेंगे उतना ज़्यादा आपके लिए अच्छा, उतना ज़्यादा हमारे लिए अच्छा, जितने ज़्यादा व्यूज़ आएंगे उतना ज़्यादा अच्छा दोनों के लिए। और ध्यान रखिए कि जो भी आप लोगों के आ, आप लोगों के पास कोई सजेशन है हमारे लिए, कोई क्वेश्चन हो Google Analytics रिलेटेड आप ऑलरेडी यूज़ कर रहे हैं या आ, करने का प्लान कर रहे हैं और कोई प्रॉब्लम आप लोग फेस कर रहे हैं, तो प्लीज़ उसको कमेंट बॉक्स में नीचे डालिए ताकि हम लोग उसको आंसर कर पाएँ। और ध्यान रखिए कि आ, कैसे आप नॉलेज को फ्री ऑफ कॉस्ट लोगों तक पहुंचा सकते हैं, जैसे हम कर रहे हैं, प्लीज़ आप भी आगे करिए। So thank you so much इस video को देखने के लिए।